Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों 2020 में जो गलवान वैली वाला हादसा हुआ था वो हम सबको अभी भी याद है, लेकिन क्या आपको पता है कि अभी भी भारत और china के बीच में जो बॉर्डर इश्यूज हैं Ladakh में वो रिजॉल्व नहीं हुआ है। और इसी को लेकर समय-समय पर यहाँ पर कोर कमांडर लेवल की जो टॉक है वो होती रहती है और वही टॉक कल भी यहाँ पर हुआ है। ये आप देख सकते हो, India China hold another round of top level military talks on border standoff. तो इसको डिटेल से जानेंगे कि एग्जैक्टली हुआ क्या है, यहां पर भारत की तरफ से क्या-क्या साफ-साफ चेतावनी दी गई है, क्योंकि यहां पर एक इंपॉर्टेंट चीज यह है कि पहली बार गलवान वैली के इंसिडेंट्स के बाद पहली बार china के डिफेंस मिनिस्टर भारत आ रहे हैं इसी हफ्ते, और इस पर्सपेक्टिव से भी ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलिए इसको डिटेल से जानेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि अभी क्या-क्या मामला पेंडिंग है Ladakh के अंदर। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, अगर आप upsc 2024 हो या फिर 2025, लेट मी टेल यू 2025 का बैच आज से ही स्टार्ट हो रहा है शाम 6 बजे से। तो इसके अंदर मैं बता दूं लाइव क्लासेस मिलेंगी, प्रीलिम से लेकर इंटरव्यू तक की पूरी तैयारी आपको कराई जाएगी। लेकिन सबसे खास बात यह है कि अगर आप ये बैचेस लेते हैं और प्रीलिम्स क्रैक करते हैं तो फ्री ऑफ कॉस्ट में आपको मेंस रेसिडेंशियल प्रोग्राम दिया जाएगा। प्रीलिम्स क्रैक करने के बाद आप studyiq के हेडक्वार्टर दिल्ली आ सकते हैं, यहाँ पर रह सकते हैं, खाने की सुविधा, मेंस की प्रिपरेशन ऑफलाइन वाला सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट। तो जल्दी से हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में इसका लिंक है, वहां पर जाकर यूज करिए कोड अंकित लाइव ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल सके। और इसके अलावा ऑप्शनल के बैचेस हो गए या फिर ईपीएफओ कुछ भी हो, just use the code Ankit live. And इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखो मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि 2020 में जो गलवान वैली वाला इंसिडेंट हुआ उसके बाद भारत और china ने यहां पर एक, एक मीटिंग को लेकर सेटअप कर दिया और उसको बोला गया कोर कमांडर लेवल की जो टॉक है वो होती रहेगी। तो यहां पर समय-समय पर ये कमांडर लेवल की टॉक होती रहती है और वही बातचीत कल संडे को दोनों देश के बीच में हुआ है। लेकिन सबसे खास जो मैं आपको बता रहा था कि इसी हफ्ते आपको पता है कि इस समय भारत के पास प्रेसिडेंटशिप है एससीओ का, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का, और इसीलिए ये डिफेंस मिनिस्टर की बातचीत होगी जिसको लीड किया जाएगा राजनाथ सिंह जी के द्वारा। और इसीलिए जो china के डिफेंस मिनिस्टर हैं जनरल ली शांगफू, वो भारत के दौरे पर आ रहे हैं। और यहां पर मैं आपको बता दूं कि ये पूरा मैप जो आप देख रहे हो ईस्टर्न Ladakh का, यहां पर आपको याद होगा पैंगोंग सो में कितना प्रॉब्लम हो गया था, hot spring, Gogra post, Galwan valley से ये सारी चीजें स्टार्ट हुई थी। तो बहुत सारी चीजें सुलझ तो गई हैं, लेकिन जो मेजर इश्यूज है उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। लेकिन यहां पर एक और इंपॉर्टेंट चीज सामने आया है कि कल जो बातचीत हुई है।
उसमें कोई अभी ऑफिशियल वर्ड सरकार की तरफ से यहाँ पर कोई आ, आ, कोई ऐसा कोई बड़ा आउटकम आया हो, ऐसा कुछ दिख नहीं रहा है। लेकिन यहाँ पर समझो सबसे पहले हो क्या रहा है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, ये जो कमांडर लेवल की टॉक है ये हुआ है चुशूल में। बेसिकली क्या है ना कि भारत और china के बीच में कई सारे बॉर्डर पॉइंट्स हैं जहां पर इस तरह की बातचीत होती रहती है। तो एक बॉर्डर पॉइंट है जिसका नाम है चुशूल मोल्डो, ये आप देख रहे हो ना यहाँ पर, ये पैंगोंग लेक हो गया, पैंगोंग सो जो है उसके सदर्न साइड में यहां पर आप आओगे तो ये आपको मिलेगा चुशूल, चुशूल मोल्डो रीजन इसको कहते हैं। यहीं पर यह बातचीत हुई और बताया गया कि कल सुबह, कल सुबह लगभग साढ़े नौ बजे से लेकर यह बातचीत स्टार्ट हुआ और ये लगभग लेट नाइट तक चला था, बहुत लंबा चला था। आ, लेकिन क्या होता है, देखो इतनी लंबी बातचीत होती है तो उसमें क्या है कि आ, जो इंटरप्रेटर होते हैं यहाँ पर, जो ट्रांसलेटर होते हैं, वो सब भी शामिल होते हैं, तो थोड़ा सा लंबा चला जाता है ये। और मैं आपको बताऊं, इसके पहले जो बातचीत हुआ था वो सेवनटीन्थ राउंड ऑफ टॉक था कोर कमांडर लेवल का, और ये जो कल हुआ है वो आपका हुआ है एटीन्थ राउंड ऑफ टॉक। अब इस पूरे मीटिंग का फोकस क्या था ये समझ लीजिए। देखो यहां पर आप देख पाओगे बहुत सारे आपको पॉइंट मिल रहे होंगे, जैसे कि पैंगोंग सो में प्रॉब्लम हुआ था, northern side of Pangong Tso, southern side हो गया, हॉट स्प्रिंग, गोगरा पोस्ट, यहां पर कई सारे जो प्रॉब्लम्स थे उसको सुलझाया जा चुका है। टोटल सेवन प्रॉब्लम्स थे जिसमें पांच में चीजें रिजॉल्व हो चुकी हैं पहले। अब दो जगह जहां पर रिजॉल्व नहीं हुआ है वो कौन सा है, एक है आपका देपसांग प्लेन और दूसरा है डेमचौक। तो इसकी लोकेशन आपको जाननी चाहिए। देखो यहां पर अगर हम डेपसांग प्लेन की बात करें तो वो आपको मिलेगा एकदम नदर्न साइड में, ये दौलत बेग ओल्डी आप देख रहे हो ना, यहीं पर आपको मिलेगा डेपसांग प्लेन। एक काफी बड़ा एरिया है, देखो ये एक प्लेट्यू जैसा एरिया है, काफी ऊंचाई पर है, लेकिन वो प्लेन एरिया जैसा आपको देखने को मिलता है, ठीक है। तो उसी को कहा जाता है डेपसांग प्लेन। और अगर हम बात करें डेमचौक की, डेमचौक मिलता है एकदम सदर्न साइड में, ये आप देख रहे हो यहां पर, तो एक पॉइंट एकदम नदर्न साइड में और दूसरा एकदम सदर्न पॉइंट में। ये दोनों जगह अभी भी टेंशन्स बनी हुई हैं, दोनों की तरफ से जो ट्रूप्स हैं, जो हथियार हैं, जो टैंक्स हैं, वहां पर खड़े हुए हैं और चीजें रिजॉल्व नहीं हो पाई हैं। तो क्वेश्चन ये है कि फिर डिस्कस क्या हुआ है। देखो भारत की तरफ से रिप्रेजेंट किया जा रहा था 14 corps commander lieutenant general Rashim Bali, और china की तरफ से जो उनके साउथ शिनजियांग मिलिट्री डिस्ट्रिक्ट के चीफ हैं वो वहां पर आए थे, और वो लोग यहां पर डिस्कस कर रहे थे कि कैसे जो डेपसांग बल्ज एरिया भी इसको कहा जाता है, डेपसांग प्लेन में काफी बल्ज बड़ा बड़ा सा एरिया है, उसको डेपसांग बल्ज एरिया कहते हैं। और डेमचौक में यहां पर एक एरिया है जिसको कहा जाता है सीएनएन ट्रैक जंक्शन, इसको कहते हैं चार्डिंग निंगलुंग नाला ट्रैक जंक्शन। तो ये आपको सारे लोकेशंस पता होना चाहिए, ये डेमचौक में है। तो दोनों की जगह को लेकर जो स्ट्रैटेजिकली इंपॉर्टेंट जगह है उसको लेकर बातचीत हुआ। लेकिन जैसा मैंने बताया इस बातचीत में कोई भी अभी आउटकम सामने नहीं आया कि क्या यहां पर डिसएंगेजमेंट होगा कि नहीं। लेकिन सोर्सेज के माध्यम से जो यहां पर बताई गई हैं, जो मीडिया में खबर चल रही है, उसमें यहां पर बोला गया है एक्सपर्ट्स के द्वारा कि क्योंकि china के डिफेंस मिनिस्टर इसी हफ्ते 27 अप्रैल और 28 अप्रैल को भारत में होंगे तो मे भी हो सकता है यहां पर कुछ इंप्रूवमेंट हो, क्योंकि भारत ने साफ-साफ कह दिया अपनी तरफ से कि हमें यहां पर पूरी तरह से डिसएंगेजमेंट है, डी एस्केलेशन है, डी इंडक्शन है। लगभग पचास हजार ट्रूप्स, मतलब भारत की तरफ से पचास हजार, china की तरफ से पचास हजार, बहुत सारे वेपन, वेपन्स लाइक टैंक हो गया, आर्टिलरी हो गया, रॉकेट सिस्टम हो गया, ये सारी चीजें तैनात हैं इस समय ईस्टर्न Ladakh के अंदर। तो भारत ने अपना पोजीशन साफ कर दिया है, जब तक डिसएंगेजमेंट डी एस्केलेशन नहीं होगा तब तक यहां पर कोई भी इंप्रूवमेंट दोनों देश के बीच में जो बायलैटरल रिलेशन है वो नहीं हो सकता। और इसी की वजह से यहां पर नो वॉर नो पीस जैसा सिचुएशन बना रहेगा और बायलैटरल रिलेशंस खराब होते रहेंगे। तो भारत ने साफ-साफ अपनी तरफ से कह दिया है कि अपने ट्रूप्स को पीछे करिए। लेकिन प्रॉब्लम क्या है ना कि china ने अभी अब तक कोई अपना इंटेंशन नहीं दिखाया। देखो यहां पर समस्या मैं आपको बताता हूं क्या हो रहा है। जैसे कि मान लीजिए कि पहले एक पेट्रोलिंग पॉइंट हुआ करता था, मैं आपको मैप में समझाता हूं। जैसे कि आप मैप देख रहे हो, ये आप एलएसी देख पा रहे होगे, Line of Actual Control. तो मान लो यहां पर एक पेट्रोलिंग पॉइंट है जिसको पीपी, इसको नाम दे दिया गया है पीपी टेन, पीपी इलेवन, पीपी ट्वेल्व, इस तरह से अलग-अलग तरह के पेट्रोलिंग पॉइंट है। तो भारत के सैनिक उस पेट्रोलिंग पॉइंट तक जाते थे, पेट्रोलिंग करके वापस आ जाते थे। तो इस तरह से चीजें चलती रहती थी। लेकिन china क्या कर रहा है, उस पेट्रोलिंग पॉइंट पर जाकर जानबूझकर प्रॉब्लम क्रिएट करने की कोशिश कर रहा है। ये कहता है कि नहीं वो एरिया उनका है, और इसकी वजह से क्या हो जाता है ना कि भारत की तरफ से भी इतना बफर एरिया क्रिएट हो गया, उधर से बफर एरिया क्रिएट हो गया। मतलब भारत के सोल्जर जो पहले पेट्रोलिंग पॉइंट तक जा सकते थे वो अब हम वहां पर नहीं जा पाते हैं, और यही प्रॉब्लम हुई है। यहां पर अगर आप देखोगे ना, देपसांग प्लेन में जो, जो प्रॉब्लम हुआ है, सिक्सटीन थाउजेंड फीट पर है देपसांग प्लेन, वहां पर पहले हम पेट्रोलिंग पॉइंट टेन, इलेवन, ट्वेल्व, ट्वेल्व ए, थर्टीन ये सब एक्सेस कर पाते थे, अब हमारे सोल्जर्स वहां तक नहीं जा पाते, और ये एक सबसे बड़ी दिक्कत है। फिर इसके अलावा क्या हुआ है कि china की पीपल्स लिबरेशन आर्मी भारत के अंदर लगभग अट्ठारह किलोमीटर अंदर तक भारत के सोल्जर्स को पेट्रोलिंग करने से प्रॉब्लम क्रिएट करती रहती है, अ, अ, जानबूझकर जो है प्रॉब्लम क्रिएट करती है ताकि एक इशू क्रिएट हो और यहां पर एक बफर पॉइंट बन जाए। इनफैक्ट मैं आपको बताता हूं, यहां पर बताया यह जा रहा है कि भारत और china का बॉर्डर जो है Line of Actual Control, उस पर अगर आप देखोगे तो टोटल सिक्सटी फाइव पेट्रोलिंग पॉइंट्स हैं, जिसमें पहले भारत के सैनिक वहां तक जाते थे, उस जगह तक जाते थे पेट्रोलिंग पॉइंट पे, और फिर वापस से लौट आते थे। हमारा कोई मकसद नहीं था कि हमें वहां पर कोई परमानेंट एस्टैब्लिशमेंट करना है, इट इज जस्ट दैट कि सिक्योरिटी बनी रहे, हम देखते रहे कि china कोई गतिविधि तो नहीं कर रहा है। लेकिन अब क्या है कि सिक्सटी फाइव पेट्रोलिंग पॉइंट में से ट्वेंटी सिक्स पेट्रोलिंग पॉइंट हम एक्सेस ही नहीं कर पाते हैं, और यही प्रॉब्लम है। नदर्न साइड में कराकोरम पास हो गया और यहाँ पर नीचे के साइड में यहाँ पर जो चुमार रेंज हो गया, जो जगह हो गई, वहां पर पूरा जो है टोटल सिक्सटी फाइव पेट्रोलिंग पॉइंट है, जिसको हम यहाँ पर पहले एक्सेस कर पाते थे, अब उतना एक्सेस नहीं कर पाते हैं। तो ये सारी प्रॉब्लम Ladakh में चल रही है। फिर अगर हम बात करें ईस्टर्न सेक्टर की, तो अगेन आपको याद होगा कि ये अरुणाचल वाला, ये ईस्टर्न सेक्टर यहां पर इसको कहते हैं, अरुणाचल प्रदेश के अंदर भी china ने यहां पर जानबूझकर प्रॉब्लम क्रिएट करने की कोशिश की है। और इसीलिए आपको याद होगा पिछले साल नाइन्थ दिसंबर को दोनों देश के जो ट्रूप्स हैं वो आमने सामने आ गए थे। तवांग सेक्टर के अंदर जो यांगसी जगह है वहां पर आमने सामने आ गए थे और काफी ज्यादा टेंशन देखने को मिल रहा था। फिर इसके अलावा अरुणाचल प्रदेश पर अपना हक जताने के लिए china ने रिसेंटली, आपको याद होगा, ग्यारह जगहों के जो नाम है उसको स्टैंडर्डाइज कर दिया, उसको अपना नाम दे दिया, और जिसको भारत ने ऑब्वियस सी बात है रिजेक्ट किया था। पिछले हफ्ते ही यहां पर जो डिफेंस मिनिस्टर साहब हैं राजनाथ सिंह जी, उन्होंने आर्म्ड फोर्सेस को कहा कि आप प्रिपेयर हो जाइए किसी भी प्रकार की कंटिजेंसी के लिए। हम नहीं चाहते किसी प्रकार का वॉर हो, लेकिन हम चाहते हैं कि यहां पर डिसएंगेजमेंट, डिसएस्केलेशन हो, लेकिन अल्टीमेटली क्या है कि ये china के ऊपर डिपेंडेंट करता है कि वो क्या करना चाहता है। तो I hope कि आपको एक ओवरऑल पूरा पर्सपेक्टिव मिल गया होगा कि एग्जैक्टली ये बातचीत में क्या हुआ है, क्या प्रॉब्लम है। एंड जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आप सभी के लिए, यहां पर क्या बता सकते हो जो प्रोजेक्ट 75 या प्रोजेक्ट 75 आई है ये किस इंडियन आर्म्ड फोर्सेस से रिलेटेड है? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया था upsc की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use the code Ankit live and I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।